इसी तरह ही पेज नंबर सिक्सटी सेवन पे स्टेप थ्री पे वो एग्जांपल दे के बता रहे हैं कि यहाँ पे N two plus three H two equation balance हुई टू एन एच थ्री ठीक है? इसमें क्या हुआ कि टू एन एच थ्री के साथ एन एच इज़ बैलेंस्ड है और यहाँ पे भी इक्वेशन बैलेंस है। इक्वेशन कैसे कैसे बैलेंस है? टू एन हो गया और थ्री जब इसके साथ मल्टीप्लाई हुआ तो थ्री और इसके साथ क्या आ गया? जी आ गया, ठीक है? थ्री को दोनों के साथ किया तो इसमें थ्री कॉमन हो गया। उसके बाद वो एग्जाम्पल टू में कह रहे हैं कि C H four plus O two reaction हुआ तो एच टू ओ वाटर और plus C O two carbon dioxide हुई। इसमें कह रहे हैं कि दोनों जानब पे एलिमेंट के एटमों की तादाद को जब आ, किया बैलेंस किया तो क्या हुआ कि एक सी एटम है फोर एच एटम है। उसके बाद क्या हुआ यहाँ पे प्रोडक्ट्स में सी एटम है एच एटम है और थ्री ओ भी एटम है। सी इसमें बैलेंस हुआ ठीक है सी बैलेंस हुआ एच अनबैलेंस है और ओ भी अनबैलेंस्ड है ठीक है। तो अब क्या है कि ये इक्वेशन बैलेंस है इक्वेशन बैलेंस है क्योंकि इसमें ये सी और एच बैलेंस है तो इट मीन्स कि ये इक्वेशन क्या है, ये बैलेंस है। इसी तरह वो स्टेप टू में कह रहे हैं कि C H four plus two O two two H two और प्लस रिएक्ट होके सी ओ टू बना। तो ये आ, क्या है, ये भी इक्वेशन बैलेंस है, इसमें सी बैलेंस है, ये वाला सी बैलेंस है, सी ओ टू यहाँ सी इधर से लिया और ओ टू इधर से लिया, सी ओ टू हो गया, पीछे क्या रह गया एच फोर टू, तो यहाँ पे टू को कॉमन ले लिया तो टू एच टू क्या बन गया, वाटर का फार्मूला बन गया, वाटर बन गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, इक्वेशन इज बैलेंस्ड है, यहाँ पे भी इक्वेशन बैलेंस है क्योंकि सी भी बैलेंस है, एच भी बैलेंस है और ओ भी बैलेंस है, तो इट मीन्स कि यहाँ पे इक्वेशन बैलेंस है। एग्जाम्पल थ्री में वो कह रहे हैं कि स्टेप वन में क्या है, C A C L three plus N A two C O three reaction हुआ, C A C O three N A C L, यहाँ से C A C O three को इकट्ठा कर लिया और पीछे क्या रह गया, N A C L two, N A और सी एल टू हो गया। इसमें वो एटम और मालिक्यूल्स की तादाद बता रहे हैं, रिएक्टर्स में सी ए एटम है और सी ए प्रोडक्ट में एक एटम एक एटम है वो भी, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है और इसमें सी ए बैलेंस है, सी एल भी बैलेंस, सी एल अनबैलेंस है, एन ए भी अनबैलेंस है, सी बैलेंस है और ओ भी अनबैलेंस है। और इसमें कह रहे हैं कि एन ए और सी एल को मुतवाज़न करने के लिए इसको फिर आगे अगेन मल्टीप्लाई किया, अगले पेज पर जो इक्वेशंस है उसमें फिर उसको मल्टीप्लाई किया गया है टू के साथ, थ्री के साथ, फिर फिर यहाँ पे इक्वेशन बैलेंस हुई है। पहले वो कह रहे हैं कि N A C L two balance नहीं था इस इक्वेशन में, यहाँ पे ये बैलेंस नहीं है, इसको बैलेंस करने के लिए जब इसे मल्टीप्लाई किया गया है, जब इसे मल्टीप्लाई किया है टू के साथ तो फिर C A C O three हो गया, ये सी ए सी ओ थ्री और यहाँ से फिर N A C L two हो गया, तो ये इक्वेशन यहाँ पे बैलेंस हुई है, अदरवाइज़ पहले इक्वेशन बैलेंस नहीं थी। यहाँ तक आप लोगों ने करना है एट क्लास, ये आप लोगों को बहुत समझ के इक्वेशंस बैलेंस करने वाला करना पड़ेगा, ये इसमें ये सारी चीज़ें याद रख के।
आप लोगों ने अब होमवर्क में क्या लिखना है? होमवर्क में आप लोगों ने ये जो स्टेप्स है ना, हम लोगों ने फाइव स्टेप देखे हैं इक्वेशन बैलेंस करने के रूल्स देखे हैं, ये आप लोगों ने फाइव लिख रहे हैं होमवर्क में, बाकी आप लोगों ने ये सारा याद करना है।